दोस्तों नमस्कार, जल्द ही मारुति सुजुकी भारत में अपनी नई बलेनो हैचबैक कार को लॉन्च करेगा। जी हां दोस्तों, हुंडई की आई ट्वेंटी अगस्त 2020 में भारत में लॉन्च होने जा रही है और इसी कंपटीशन को ध्यान में रखते हुए मारुति सुजुकी भी अपनी नई बलेनो को भारत में लॉन्च करेगा। मारुति की नई बलेनो पहले के मुकाबले ज़्यादा प्रीमियम इंटीरियर और अट्रैक्टिव एक्सटीरियर लुक के साथ आने वाली है। इसमें आपको नए इंजन की ऑप्शन, नए इंटीरियर के फीचर और नए सेफ्टी के फीचर मिलने वाले हैं। 2020 के अंत या फिर 2021 की शुरुआत तक मारुति सुजुकी भारत में अपनी नई बलेनो को लॉन्च कर देगा। नई बलेनो का सीधा सीधा मुकाबला हुंडई की नई आई ट्वेंटी, टोयोटा की ग्लेंजा, फोर्ड की फ्री स्टाइल और टाटा की ऑल्ट्रोज जैसी शानदार हैचबैक कारों से होने वाला है। भारत में लॉन्च होने वाली मारुति की नई बलेनो पहले के मुकाबले ज़्यादा प्रीमियम आपको मिलेगी, तो इसकी कीमत भी एक अनुमान के अनुसार 6 लाख रुपए की शुरुआती कीमत में लॉन्च होगी और टॉप वेरिएंट की कीमत 8.5 लाख रुपीस तक जाने वाली है। आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे उन नए फीचर्स के बारे में जो कि आपको भारत में लॉन्च होने वाली नई मारुति सुजुकी बलेनो में देखने को मिलेंगे। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। दोस्तों अगर शुरुआत में इंजन की ही बात करें तो नई मारुति बलेनो में आपको 1200 सीसी का टर्बो जेट पेट्रोल इंजन मिलेगा। ये पेट्रोल इंजन 91 bhp की पावर और 115 न्यूटन मीटर का टॉर्क पैदा करेगा। ये इंजन आपको 5 स्पीड की मैनुअल और ऑटोमेटिक की गियरबॉक्स ऑप्शन में ऑफर की जाएगा, जबकि दूसरे इंजन की ऑप्शन में मारुति सुजुकी बलेनो में आपको 1000 सीसी का बूस्टर जेट पेट्रोल इंजन भी मिलेगा जो कि 100 bhp की पावर और 150 न्यूटन मीटर का टॉर्क पैदा करेगा। ये इंजन आपको सीवीटी की गियरबॉक्स ऑप्शन में ही ऑफर की जाएगा। इस टर्बोचार्ज की ऑप्शन में आने वाली मारुति सुजुकी बलेनो में आपको मल्टी ड्राइविंग मोड की ऑप्शन भी देखने को मिलेगी। नए इंजन के साथ मारुति सुजुकी बलेनो की माइलेज और परफॉर्मेंस पहले के मुकाबले ज़्यादा ही आपको मिलने वाली है। अब अगर एक्सटीरियर की बात करें तो मारुति सुजुकी की नई बलेनो में आपको नई एक्सटीरियर लुक के साथ नए डिजाइन की फ्रंट ग्रिल, नए projector headlamps, LED day time running lights, LED tail lights, shark fin antenna, ORVM turn indicators, R15 और R16 inch के नए डिजाइन के अलॉय व्हील्स की ऑप्शन देखने को मिलेगी। अगर डायमेंशंस की बात करें तो नई बलेनो की लंबाई 3.99 मीटर, चौड़ाई 1.75 मीटर, ऊंचाई 1.51 मीटर और इसका व्हील बेस 2.52 मीटर के करीब मिलेगा। कुल मिला के आपको बता दें कि नई मारुति सुजुकी बलेनो पहले के मुकाबले ज़्यादा अट्रैक्टिव और प्रीमियम लुक के साथ आएगी। अब अगर इंटीरियर की बात करें तो बलेनो के इंटीरियर में भी आपको काफ़ी प्रीमियम इंटीरियर देखने को मिलेगा, इसमें कि नए डिजाइन के सॉफ्ट टच डैशबोर्ड के साथ टॉप वेरिएंट में 10 इंच तक का touch screen infotainment display, आठ इंच तक का fully digital instrumental cluster, five person की seating arrangement, automatic climate control, wireless mobile phone charging, keyless entry, push start stop button, height adjustable driver seat, 350 litre का boot space, all seats with headrest, cool storage glove box, Suzuki की बैजिंग के साथ मल्टी फंक्शनल स्टीयरिंग व्हील जो कि टिल्ट और टेलीस्कोपिक एडजस्टर होगा, जैसे शानदार फीचर मारुति सुजुकी की नई बलेनो के इंटीरियर में आपको मिलेंगे। सेफ्टी के सभी मापदंडों पर मारुति सुजुकी बलेनो खरा उतरने वाली है। सेफ्टी के लिए इसमें आपको high strength steel body, dual front air bag with side curtain air bags, multi angle view reverse parking camera, corner stability control, all disc brake, ISOFIX child lock, seat belt reminder with pretensioner, speed alert system, speed sensing auto door lock, cornering function on headlamp, cruise control, automatic rain sensing wipers, central locking, anti theft alarm system जैसे शानदार सेफ्टी के फीचर मारुति सुजुकी की नई बलेनो में देखने को मिलेंगे। और जैसा कि हमने आपको बताया कि मारुति की नई बलेनो भारतीय मार्केट में 2020 के अंत या फिर 2021 की शुरुआत तक लॉन्च की जाएगी। आप हमें बताएं कि आपको मारुति सुजुकी की नई बलेनो कैसी लगी। धन्यवाद।